अगर आपका भी बैंक मर्ज हो चुका है किसी दूसरे बैंक में और आपका IFSC code epfo ने अमान्य कर दिया है तो बने रहिए आज के इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जिन पीएफ मेंबर्स का बैंक अकाउंट नंबर किसी दूसरे बैंक में मर्ज हो चुका है और उनका IFSC code अमान्य कर दिया गया है, तो उनके पीएफ अकाउंट में कैसे हम नया IFSC code दर्ज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। जैसा कि दोस्तों epfo ने कुछ समय पहले एक सर्कुलर जारी किया था और उस सर्कुलर में बताया था कि कुछ बैंकों का मर्जर होने के कारण उन बैंकों के IFSC code को अब अमान्य कर दिया गया है। इस कारण से पीएफ मेंबर्स को अब नया IFSC code ऐड करना पड़ेगा अपने पीएफ अकाउंट में। तो आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि नया IFSC code हम कैसे अपने पीएफ अकाउंट में दर्ज करवा सकते हैं। दोस्तों IFSC code नया दर्ज करने से पहले मैं आपको बता दूं कि नया IFSC code कहां से आपको पता करना है। आपके बैंक जिस भी बैंक में मर्ज हुई है उस बैंक में आपको जाना है और वहां से IFSC code bank passbook आपको ले लेना है, उसमें सब कुछ मिल जाएगा आपको। अकाउंट नंबर चेंज नहीं हुआ है, सिर्फ IFSC code और बैंक पासबुक और चेकबुक चेंज हुई है। वहाँ से आपको IFSC code मिल जाएगा और आपको फिर अपने पीएफ अकाउंट में उस IFSC code को चेंज करना है। अब IFSC code को कैसे चेंज करना है ये मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाऊंगा करके कि कैसे आप नया IFSC code दर्ज करवा सकते हैं अपने पीएफ अकाउंट में। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ कंप्यूटर स्क्रीन पर और सामने आप देख चुके हैं कि मैंने यूनिफाइड पोर्टल पर लॉगिन कर लिया है। अब मुझे इसका IFSC code change करना है, तो उसके लिए मैं जाऊंगा यहाँ पर मैनेज वाले टैब पर मैं क्लिक करूँगा, फिर मुझे kyc पर क्लिक करना है। kyc पर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा कुछ इस तरह का पेज मेरे सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों बैंक पर क्लिक करना है। बैंक पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट नंबर एंटर करना है। जो पुराना बैंक अकाउंट था वही बैंक अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है। बस IFSC code को चेंज कर देना है, जो आपको नया मिला है वो IFSC code आप यहाँ पर एंटर करिए। आप जैसे ही एंटर करेंगे नीचे एक टैब खुल के आएगा जिस पर लिखा हुआ वेरीफाई आईएफएससी, वहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ पॉपअप ओपन हो जाएगा, यहाँ पर आईएफएससी वेरीफाइड हो जाएगा। फिर आपको सेव पर क्लिक कर देना है। सेव पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है for seeding bank KYC OTP has been send to your Aadhaar link mobile. आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपकी kyc रिक्वेस्ट जो है वो सबमिट हो जाएगी और उसे एम्प्लॉयर द्वारा अप्रूव किया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट नंबर पर अकाउंट नंबर सेम है जो मैंने पहले आपको दिखाया था, बस यहाँ पर IFSC code को चेंज कर दिया गया है। अब यहाँ से एम्प्लॉयर से अप्रूव करेगा और उसके बाद epf ऑफिस से अप्रूव करेगा और आपके पीएफ अकाउंट में नए IFSC code के साथ में आपका बैंक अकाउंट सीड हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो देखकर आप अपना नया IFSC code अपने पीएफ अकाउंट में ऐड कर पाएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर जरूर करें।